इस इस बार के सीजन में जस्प्रीद बुम्रा ने जो किया वो अलग लेकिन कल जो मुकाबला हुआ उसमें जस्प्रीद ने कमाल की गेंद बाजी की मैच था मुंबई इंडियन्स और किंग्स 11 पंजाब के बीच अब दोनों टीमों में ये रेस थी कि आखिर कैसे इस मैच को जीता जाए उनकी जो अंक तालिका में जो पोजेशन है वो उपर हो क्योंकि पाँचवे नंबर पर किंग्स 11 पंजाब तो छठे नंबर पर मुंबई इंडियन्स थी मुंबई इंडियन्स के सामने इसले भी चुनोती जादा थी क्योंकि वो पिछली बार की चैंपियन है और ऐसे में अगर छठे नंबर पर है तो कहीं न कहीं सवाल भी खड़े होते है अब पहले जब बल्ले बाजी करने के लिए मुंबई इंडियन्स की टीम आई तो उन्होंने अपना शांदार परफॉर्मेंस दिखाया उन्होंने अपने आपको साबित करने की कोशिश की और 191 रन का लक्ष दिया इसके जवाब में यहाँ पर जो सबसे अच्छा जो बैटिंग जिसकी देखने को मिली वो रहे रोहिट शर्मा रोहिट शर्मा ने शांदार 70 रन बनाए 45 गेंद में और यह कहीं से भी बुरा परफॉर्मेंस नहीं का जा सकता जब जिम्मेदारी आई गेंद बाजों की जब बैटिंग कर रहे थे केल रहूल के टीम मेंबर्स यानि के किंग स्रेवन पंजाब वाले तब यह सवाल उठ रहा था कि क्या गेंद बाजों में वो दम है वो कर सकते हैं इसके जिम्मेदारी संभाली बुम्रा ने बुम्रा आए उन्होंने शुरुवात में उन्होंने ज़्यादा विकेट तो नहीं लिये लेकिन उन्होंने जो गेंद बाजी की और उनके गेंद से रन बहुत कम निकले और इसी लिए जो स्ट्राइक रेट रहा वो बहुत कम रहा जो हम कह सकते हैं मार्जन था वो बढ़ता गया 26 साल की ये क्रिकेटर है अगर हम बात करें बुमरा की और बुमरा ने हर फॉर्मेट में खेला है एहमेदाबाद गुजरात की ये रहने वाले हैं और ये रनजी ट्रॉफी भी खेल चुके हैं और इन्हों ने अपने आपको हर फॉर्मेट में थाबित किया अगर हम बात करें बुमरा की दुमरा ने शुरुआत में जो तीन ओवर किये तीन ओवर में उन्हों ने दो विकेट लिये थे और सबसे ज़्यादा यहां पर चौकाने वाली जो बात है वो है कि उन्होंने तीन ओवर में सिर्फ दस रन दिये यानि कि जो एकोनोमी रेट रही वो तीन दशमला तीन तीन और आईपियल में ये बहुत बहतरीन है यही अगर बुमरार रन लुटा देते जैसे दूसरे गेंद बाजों ने किया तो कहीं न कहीं समस्या मुंबई इंडियन्स के लिए बन सकती थी और मुंबई इंडियन्स की टीम को हरका सामना भी करना पड़ सकता था बुमरार ने बहुत अच्छी गेंद बाजी की और जो फॉर्म में एक तरह से हम कह रहे थी बहुत लोगों ने कहा भी था कि मयंग का अगरवाल किंग स्रेविन पंजाब की तरफ से शांदार बैटिंग कर सकते हैं वो शतक तक जा सकते हैं बुमरार ने उन पर ब्रेक लगा दिया हुआ यू कि बुमरार ने गेंद डाली और अगरवाल वो 25 रन पर चलते बने हाला कि अगरवाल ने 18 गेंद ली 25 रन बनाने में लेकिन ये बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था क्योंकि वैसे ही अगर हम केल राहुल की बात करे तो वो पहला विकेट अपना गवा चुके थे वो फ्लॉप हुए अब ऐसे में ये था कि किसी तरह से अगर मयंक अगरवाल को रोका जाए तो मैच कहीं न कहीं काबू में आ जाए वही काम बुमरार ने किया बुमरार ने एक शांदार गेंद बाजी डाली उन्होंने गेंद आती है और इस गेंद के सामने अच्छे अच्छे बल्लेबाज जो है वो परेशान हो जाते हैं और यही कल के मैच में भी हुआ चिन्ने किंग सिर्वन पंजाब और मुंबाई इंडियन्स ये दोनों आपस में कहीं ना कहीं इस रेस में थे कि जीत जाए लेकिन अच्छेश जो डेडि़ पोड़ प्विडियन थि अच्छेश इन अगर फ्लेद प्लेद इस पास प्लेवर भी कि लोड़ प्लेश प्लेवर झाल्स और यह बद्यो जाए बल्लीज इस अच्छेश फार इंश जीजिग कि अपर टारे श्यूश दोर्षिछ अज